kader khan हमारी इंडस्ट्री के वो लेजेंड है जिन्होंने बड़े बड़े प्रोड्यूसर्स और डायरेक्टर्स के साथ काम किया है। भले ही उनकी फिल्मों में काम किया हो या भले ही उनकी फिल्मों के लिए काम किया हो, डायलॉग्स लिखकर या फिर स्क्रीन प्ले लिखकर। हम सब जानते हैं कि kader khan साहब एक अच्छे एक्टर के साथ साथ एक बेहतरीन राइटर भी थे। और kader khan साहब के जो एक्टिव ईयर्स थे उस दौरान उन्होंने अपने टाइम के सभी डायरेक्टर्स के लिए लिखा है, फिर चाहे मनमोहन देसाई हो या फिर प्रकाश मेहरा हो। लेकिन कभी भी उन्होंने yash chopra साहब के लिए राइटिंग नहीं की, स्पेशली तब जब से yash chopra साहब ने अपना प्रोडक्शन हाउस YashRaj films शुरू किया। तो आज कब क्यों और कैसे में मैं आपको वही किस्सा बताने वाली हूँ कि क्यों जिस kader khan ने बॉलीवुड की बेहतरीन फिल्मों के लिए राइटिंग की, उन्हें कभी भी yash chopra ने अपनी फिल्म के लिए एज अ राइटर नहीं चूज किया। YashRaj films को जब शुरू किया गया था तो एक बहुत ही टाइट बजट से इस प्रोडक्शन हाउस को शुरू किया गया था। कहते हैं कि राजेश खन्ना साहब ने पहली फिल्म जो दाग की थी yash chopra के साथ उनके प्रोडक्शन में, वो उन्होंने फ्री के लिए की थी। और इंडस्ट्री के कई सारे वेलविशर्स जो थे yash chopra के, उन्होंने yash chopra को तब पैसे तक ऑफर किए थे। yash chopra ने क्योंकि अपना प्रोडक्शन हाउस ज़ीरो से शुरू किया था तो वो अपने हर एक काम को बजट में किया करते थे। उस दौरान राइटर्स दो तरीके के होते थे, एक तो फुल डे की जॉब करते थे यानी कि उनका हिसाब महीने पर होता था, और दूसरे वो जो माहौल में जाकर कहीं दूर पहाड़ियों के बीच नेचुरल प्लेस पर जाकर राइटिंग किया करते थे या फिर अपने खुद के ऑफिस से या घर से लिखना पसंद करते थे। yash chopra को पहले वाला ऑप्शन सही लगता था कि उनके राइटर्स उनके सामने बैठे हैं, 8-9 घंटे जो भी उनका ड्यूटी का टाइम होता था पूरा टाइम राइटिंग के लिए यूटिलाइज होता था। और सबसे बड़ी बात, अगर कुछ चेंजेस करवाने हैं तो वहीं डिस्कशन होकर तुरंत चेंज हो जाया करता था। इसीलिए yash chopra साहब अपने राइटर्स को अपने ऑफिस में बिठाया करते थे और उनका हिसाब मंथली बेसिस पर किया करते थे। वहीं kader khan साहब का काम करने का स्टाइल दूसरा वाला था। वो घर पर बैठकर या जो जगह उन्हें अच्छी लगती थी, जहाँ पर उन्हें लगता था कि सुकून है और यहाँ पर बैठकर मुझे क्रिएटिव आइडियाज़ आते हैं, वो वैसे ही काम करते थे। उन्होंने कभी भी किसी भी बड़े प्रोड्यूसर के पास नाइन टू फाइव की जॉब नहीं की, मंथली सैलरी पे कभी काम ही नहीं किया और ना ही उन्हें कभी ज़रूरत पड़ी, क्योंकि वो काफ़ी टैलेंटेड थे, एक्टिंग के साथ साथ राइटिंग किया करते थे। इसीलिए नाइन टू फाइव किसी ऑफिस में बैठकर लिखना kader khan साहब के लिए पॉसिबल नहीं था। यानी कि कुल मिलाकर yash chopra साहब और kader khan दोनों के काम करने का तरीका एक दूसरे से बिल्कुल परे था, इसीलिए इन दोनों ने कभी भी एक साथ काम नहीं किया। और kader khan के लिए ये पॉसिबल भी नहीं था क्योंकि वो इतने ज़्यादा बिजी रहते थे। एक तो बड़े-बड़े डायरेक्टर्स के लिए चार-चार प्रोजेक्ट्स एक साथ चल रहे होते थे, फिर उनका एक्टिंग का काम, उसके अलावा साउथ की जो रीमेक फिल्में बनती थी उनका हिंदी ट्रांसलेशन करना, इतने सारे काम kader khan साहब ने पकड़ रखे थे, इसीलिए वो कभी भी नाइन टू फाइव जॉब में तो बंध ही नहीं सकते थे। और यही वो डिफरेंस है जिस कारण इन दोनों टैलेंटेड पर्सनालिटीज़ ने कभी भी एक साथ काम नहीं किया। आपको हमारी ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। कब क्यों और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे एक और कहानी के साथ। लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.